पेड़ बीजेपी मैनिफेस्ट अन्य विर्दले चेस्तनारों बीजेपी जाते हैं देख शुड़ो नड़ा मातलार तुनारी प्रलावी छुद्दाम बेडकर जी ने अपना सारा जीवन सामाजिक न्याय के लिए पूरी ताकत के साथ सामाजिक न्याय की लड़ाई उन्होंने जीवन भर लड़ी ऐसे डॉक्टर भीम रावम बिटकर जी के रास्ते पर चलते हुए भारतिय जन्संग से लेकर भारतिय जन्ता पार्टी हमेशा इस विचार को और समाजिक न्याय की लड़ाई सत्ता में रहे तो भी और सत्ता में न रहे तो भी हमेशा इस सामाजिक न्याय की लड़ाई को हम सब लोगों ने लड़ा है हम जानते हैं कि आज संकल पत्र की को लोकारपन होगा लॉंचिंग होगी लेकिन हम सब को यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि भारतिय जनता पार्टी और शुरू में जनसंग काल से लेकर यह वैचारिक अधिश्टान, आइडियोलोजिकल बेस पार्टी होने के नाते एक विचारों को लगातार आगे बढ़ाते हुए उस वैचारिक अधिश्टान की यात्रा में हम सब लोग समिलित है और हर वार जब चुराओ आता है तो उसी वैचारिक यात्रा को आगे बढ़ाने का क्रम हम सब लोगों ने किया है और उसको आगे बढ़ाया है जिस बात को 1952 में शामा प्रशाद मुकर जी ने कही जिसे आगे पंडित दीन दियाल उपाईदया जी ने आगे बढ़ाया उस विचारधारा से हम कभी डिगे नहीं हम उसको समर्पित रहे और उसको आगे बढ़ाने में हम सब लोगों ने भर सक प्रयास किया है और हम कह सकते हैं कि मैनिफेस्टो या संकल पत्र यह उस विचारधारा उस वैचारिक अधिश्टान का अनफॉल्डमेंट है उसी को आगे किस तरीके से बढ़ाया जाए उस यात्रा को आगे बढ़ाने का काम हम सब लोगों ने किया है हम सब जानते हैं एक समय में हमने एकात मानवाद की बात कही उसी को आगे हम लोगों ने जब हम सरकार में आए तो अंतोदे के रूप में हम लोगों ने इसको सापित किया और प्रधान मंतरी मोदी जी ने उसको सरल भाशा में सबक्यों सबावेश करते हुए और सबकी भाशा में उसको सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास से जोडते हुए नीतियों को आगे बढ़ाने का काम किया मुझे याद है कि 2014 में जब प्रदान मंतरी मोदी जी संसद्य दल के नेता सेंट्रल हॉल में चुने गए थे तो उस समय उन्होंने बड़े स्पस्च चब्डों में कहा था कि हमारी सरकार गरीब को समर्पित है हमारी सरकार गाओं के विकास को समर्पित है हमारी सरकार जो समाज के अंतिम पाइदान पर खड़ा लेक्ती है उसको समर्पित है और उसी को कारे रूप देते हुए 2014 से देश ने इन सारे आयामों को बखूबी जनता को गाओं गरीब की चिंता करते हुए उसको आगे बढ़ाने का काम किया है। मित्रों मैं यहाँ एक बात और भी कहना चाहता हूँ कि जब देश की जनता क्लियर मैंडेट देती है तो नतीजे भी बड़ी स्पश्टता के साथ आते हैं। हमारा वोट शेर 37.3% तक पहुँचा और हमारा सीट शेर 303 सीटे हम लोगों ने लोकसभा में दी दी हम यह कह सकते हैं कि इस क्लियर मैंडेट को प्रधान मंतरी मोदी जी ने गाओं के लिए गरीब के लिए वन्चित के लिए दलित के लिए हमारे महिलाओं के लिए हमारे किसान भाईयों के लिए और हमारे वन्चित भाईयों के लिए उनको समर्पित किया और उसी तरीके से अगर मैं गाओं की बात करूँ तो आज गाओं मैं यहां प्रधान मंतरी जी थोड़ा समय जरूर लेना चाहूंगा लेकिन मुझे याद है 1993 में मैं पहली बार विधायक बना था उस समय हमें अपने विधान सबाक शेतर में लगबग 90 प्रतिशत के गाओं को घूमने के लिए पैदल जाना पड़ता था आज हम कह सकते हैं कि ग्रामीन सड़क तीन लाक अस्टी हजार किलो मिटर की ग्रामीन सड़के बनी है औल वेदर रोड बना और औल वेदर रोड के माद्धम से पकी सर्के बनी है आज हमारे इलाकों में कोई ऐसा गाओं नहीं रहा जहां हम पकी सड़क से पहुँच नहीं सकते हैं यह बदलता भारत की तस्वीर हमने देखी है उसी तरीके से अभी अभी साथ हजार ने गाओं को पकी सड़कों से जोडने का काम लेकिन आज मुझे कुशी है कि आपके नेत्रतों में एक दो लाख पंचायतों को आपके नेत्रतों में आप्टिकल फाइबर से जोड दिया गया है और उनको भी इंटरनेट फेसलिटीज के साथ जोला गया है गरीब कल्यान की बात करें तो एक समय में ये असंभव सी बात लगती थी कि हम गरीब तक अन पहुंचा सकेंगे लेकिन आपने तरासिदी में भी अफसर ढूंड करके तरहान मंत्री गरीब कल्यान अन योजना की स्कीम को आगे बढ़ाया असी करोड की जनता को या तो पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल या और एक किलो डाल ये देने की विवस्था की आज उसके कारण हम ये कह सकते हैं कि लगबग पच्चिस करोड लोग भारत की आबादी आज गरीबी की रेका से उपर उठकर के अबब पावर्टी लाइन में आ गई बिलो पावर्टी लाइन से निकल गई ये भी हमारे जाद में और इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड के अनुसार अती गरीबी भारत में अब एक प्रतिशत से भी कम हो गई है पॉइंट जिरो एट परसंट सेवन परसंट पर लाकर करके खड़ा किया है उसी तरीके से आवास योजना मैं यहां बार बार सुनाता हूँ और मुझे वो बार बार इच्छा भी होती है बताने क्योंकि वो धरातल की सच्चाई थी एक समय में हमारे यहां हमारा ब्लॉग डिवलिप्मेंट आफिसर आके बताता था कि मले साथ आपके हाँ एक पंचाईट में दो इंडरा आवास योजना मिली है दो अब बताओ इसको किसको दे और मेरे लिए प्रश्चन होगता था कि यह किसको दे क्योंकि एक अनार सौ पिमार मैं किसके हो दूंगा मैं वीडियो साथ आपको कहता था कि आप ही तरह करो कौन से मापदन पर आप दे सकते हो लेकिन आज चार करोर प्रभान मंतरी आवास योजना में पक्के घर बन गए